Press the bell icon on the YouTube app and never
Ganesh Chaturthi की बहुत बहुत शुभकामनाएं Nazia इलाही खान की तरफ से pakistan के सभी हिंदुओं को, सभी मुसलमानों को, सभी लोगों को। हालांकि अब pakistan में 1% हिंदूज बचे हैं, पर Bharat की इस बेटी की तरफ से गणेश चतुर्थी की बहुत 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 शुभकामनाएं। गणपति बप्पा मोरिया।
यही गणपति बप्पा मोरिया के जो नारे हैं वो सिर्फ India में नहीं बल्कि यूएई के अंदर देखे जा रहे हैं। एक रील जो कि बहुत ज्यादा हर प्लेटफॉर्म पे वायरल हो रही है वो ये आपके सामने मैं दिखा भी सकती हूँ।
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है India is Bharat पे। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक लेटेस्ट, एक दमदार और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो लेकर आए जिसमें आप देखेंगे Bharat की बेटी और सुप्रीम कोर्ट की दबंग वकील, हम सबकी चहेती और बहन Nazia इलाही खान जी, जैसे उन्होंने गणपति पूजा की वैसे मुल्ला मौलवी से लेके जितने भी मजहब के ठेकेदार हैं वो आग बबूला हो गए और Nazia Khan जी पे ब्लास्फेमी का इल्जाम लगा के उन्हें जान से मारने की धमकी देने लगे। तो इस वीडियो में आप देखेंगे खुद Nazia इलाही खान जी का दमदार और बेबाक रिएक्शन। तो ये वीडियो काफी इंपॉर्टेंट होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा। तो इसे अंत तक देखें और channel पे नहीं है तो channel को subscribe कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट, इंटरेस्टिंग और दमदार वीडियोस लाते रहें। तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं और अंत में इसके बारे में बात करेंगे। जय हिंद, जय Bharat.
Anam, ऐसा है कि हर एक धर्मों की खूबसूरती और ए, हर एक धर्मों को पालन करने वालों को एक रिस्पेक्ट देने की जरूरत है। हमारे, हमारा अल कुरान भी लकुम दीनकुम वलिय दीन कहता है कि आप अपने धर्म की इज्जत करो और दूसरों को उसके धर्म की इज्जत करने दो। तो जब हमारा अल कुरान इस बात की इजाजत देता है और क्योंकि हम एक साथ रहते हैं और Bharat में तो सब, सबको पता है कि माइनॉरिटीज, Muslim माइनॉरिटी बहुत फले फूले हैं, बहुत बढ़े हैं। आप अफगान देखो तो क्योंकि वहां पर हिंदू माइनॉरिटी थे वो खत्म हो गए। आप pakistan देखो, हिंदू माइनॉरिटीज को आप लोगों ने मार काट करके खत्म कर दिया। उसके बाद आप तालिबान देखो, वहां पर हिंदू माइनॉरिटीज को मार काट करके खत्म कर दिया गया। उसके बाद आप ईरान देखो, वहां पर भी हिंदू माइनॉरिटीज को काट मार करके खत्म कर दिया गया। और अब हालिया में बांग्लादेश को हम लोगों ने अपनी नजरों से देखा है। इसमें कोई इतिहास के पन्ने खोलने की जरूरत नहीं है। जिस शेख मुजीबुर रहमान ने बंगालियों को pakistan से लड़ करके बांग्लादेश बना करके दिया, और आज वही हमें दिखाई दे रहे हैं कि बंगाबंधु शेख मुजीबुर रहमान के स्टैचू पर वो सुसु कर रहे हैं, वो शेख हसीना शेख मुजीबुर रहमान की बेटी का इनर गारमेंट को वो लहरा रहे हैं हवा में, हिंदुओं को मार रहे हैं। और जो इंटरीम जो एक सरकार बनी है वो जमात इस्लामी के लोगों से बैठ करके गौर तालाब कर रही है। वहां पर हिंदू जितने भी ब्यूरोक्रेट थे, जितने भी टीचर्स थे, प्रोफेसर्स थे, छोटे छोटे बच्चे थे, उनको मारा काटा गया है, उनके उनके मत्थे पर पिस्टल रख करके उनको या तो कन्वर्ट करवाया गया है, इस्लाम इस्लाम कबूल करवाया गया है और या तो फिर उनको उनकी नौकरी से निकाल दिया गया है। यहाँ तक के बांग्लादेश के जितने भी इस्लामिक प्रीचर और प्रीस्ट हैं, उन्होंने कहा है कि जिनको ला इलाहा आता है वही आई आईएएस के चेयर पर बैठेगा, जिसको ला इलाहा आता है वही आईपीएस के चेयर पर बैठेगा, जिसको ला इलाहा आता है वही बड़े बड़े पदों पर बैठ सकता है। इसके अलावा शिक्षा का, एडुकेशन का कोई वैल्यू नहीं है। आपको चेयर चाहिए, आपको ला इलाहा पढ़ना है और हिंदुओं को पढ़वाना है। ये हमने अपनी नजरों से देखा है। नारे तकबीर के के नारे पर रेप करते हुए हमने मुसलमानों को देखा है कि कैसे वो हिंदू बहन बेटियों का बलात्कार करते हैं बहुत बुरे तरीके से और उसका वीडियोस बनाते हैं और नारे तकबीर अल्लाह अकबर पढ़ते हैं। हमने इसराइल में इसके लिए भी हम हमको इतिहास के पन्ने नहीं खोलने पड़ेंगे। हमने हमास और फिलिस्तीन के लोगों को देखा है कि नारे तकबीर अल्लाह अकबर के नारे बोलता है और इसराइल की बहु बेटियों को नंगा करके उनका रेप करता है और वीडियो बनाता है। तो मुझे लगता है कि सऊदी अरबिया जो है वो टेररिज्म वाले इस्लाम से अपने आप को दूर रखना चाहता है। और अभी दस घंटे पहले की बात है कि आप देखना कि बहुत सारे बड़े बड़े टाइम्स अलजेब्रा पे, न्यूज अलजेब्रा पे बहुत बड़े बड़े आर्टिकल्स छपे हुए हैं कि वुमेन वुमेन के लीगल राइट को जिस हिसाब से तालिबान ने खत्म किया है कि औरतें जो हैं वो बोल नहीं सकती हैं, वो बाहर निकल नहीं सकती हैं, उनकी आवाज मर्दों के कान तक पहुंच नहीं सकती है और इस्लाम के जस्टिफिकेशन पर औरतों के सारे हक और सारे लीगल राइट्स को तालिबान ने खत्म किया है, जिस पर मोहम्मद बिन सलमान ने एक अपना जो स्टेटमेंट है वो दिया है कि औरतों का अपना हक है और अपना लीगल राइट है, वो जो चाहे वो पहने और वो जो चाहे वो करे। और ये ज्यादा नहीं, सिर्फ दस घंटे पहले का स्टेटमेंट है जो यूएई में वहां के प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान ने दिया है। तो मोहम्मद बिन सलमान ने साफ लफ्जों में कहा है कि औरतें डिसाइड करेंगी कि उनको करना क्या है, औरतें डिसाइड करेंगी कि उनको कितने बच्चे पैदा करने हैं, वो उनकी बॉडी है, औरतें डिसाइड करेंगी कि वो क्या पहन करके कैसी लगती हैं, औरतें खुद डिसाइड करेंगी कि उनको अपने करियर पर फोकस करना है या उनको एक घर में बैठ करके बीवी बीवी का रोल अदा करना है। औरतें डिसाइड करेंगी कि वो किस मर्द की चौथी बीवी या तीसरी बीवी बनना चाहती भी हैं कि नहीं बनना चाहती हैं। ये सारे डिसीजन और औरत के होंगे और ये बड़े बड़े न्यूज के प्रिंट मीडिया के आर्टिकल्स पर आया हुआ है। साथ साथ मोहम्मद बिन सलमान जो सऊदी अरबिया पूरे यूएई के प्रिंस हैं, उन्होंने ये भी कहा है कि वो किसी भी तरीके की टेररिज्म इस्लाम को वो यहाँ पर यूएई में चलने नहीं देंगे। ये उन्होंने साफ लफ्जों में कहा है। अभी देखिए।
मात्र नौ घंटे पहले की खबर है और मैं आपको टाइम्स अलजेब्रा से ही बता रही हूँ, कहीं और से नहीं बता रही हूँ, जिसमें देखिए ईरान के ईरान के डिप, डिप्लोमेट हैं और आपके जो वज़ीर आज़म हैं, दोनों परेशान हैं। ईरान के, इराक के इराक के डिप्लोमेट ने ऑफिशियली ऑफिशियली उन्होंने यूएन में और इंटरनेशनल कोर्ट में एक शिकायत दर्ज करवाई है, जिसमें इराक के ऑफिशियल लोगों ने कहा है कि pakistan के लोग जो हैं वो इराक में आते हैं और वो स्मगलिंग करते हैं, वो ड्रग्स ट्रैफिकिंग करते हैं, ह्यूमन स्मगलिंग करते हैं और भीख मांगते हैं, जिसकी वजह से जो आपका जो डिप्लोमेट गया हुआ था वहां पर वो बहुत शौक भी हुआ और आपके वजीर आजम भी कहे नहीं ये सब कुछ सब कुछ झूठ है, जिस पर इराक के ऑफिशियल ने, इराक के डिप्लोमेट ने बजाफ्ते पूरा प्रूफ दिया है यूएन को और इंटरनेशनल कोर्ट को कि किस तरीके से pakistan के लोग टूरिस्ट वीजा पर इराक आते हैं और, और वो नशे का व्यापार यहाँ पर करते हैं, वो यहाँ पर ह्यूमन ट्रैफिकिंग करते हैं, वो मॉलेस्टेशन करते हैं, वो छोटी-छोटी बच्चियों का रेप करते हैं और उसके बाद जब अरेस्ट होते हैं तो कहते हैं कि हमें तो पता ही नहीं था कि बच्चियों के साथ सेक्सुअल रिलेशन करने से उसको रेप कहा जाता है, उसको क्राइम कहा जाता है। और ये ऑफिशियल स्टेटमेंट है इराक के डिप्लोमेट का, जो उन्होंने पूरे प्रूफ के साथ pakistan के खिलाफ जो है और pakistan के सारी हरकतों का पूरा प्रूफ जो है वो उन्होंने यूएन को और इंटरनेशनल कोर्ट को दिया है और साफ लफ्जों में कहा है कि federal investigation agency FIA of Pakistan चाहे तो इस पर इंक्वायरी स्टार्ट कर सकती है। और इराक के डिप्लोमेट ने कहा है कि वो एफआईए को इनवाइट करता है कि वो आए इराक में और देखे कि जो पाकिस्तानी टूरिस्ट वीजा लेकर के आ रहे हैं वो किस तरीके की बदतमीजी और किस तरीके का वो हरकत जो है वो क्रिमिनल एक्टिविटीज यहाँ पर कर रहे हैं। अनम, मैंने पहले भी आपको बताया था कि ब्रिटेन में एक मोहम्मद नाम का एक लड़का अरेस्ट हुआ था, जिसमें जो, जिसने नौ साल की बच्ची का रेप किया था और जब उसको अरेस्ट किया गया तो वो कह रहा था कि उसको पता ही नहीं है कि नौ साल की बच्ची के साथ सेक्स करने का मतलब जो होता है वो क्राइम होता है या उसको रेप कहा जाता है। और उससे पहले भी एक साबिर नाम का लड़का जो है वो ब्रिटेन में अरेस्ट हुआ था, जिसने मात्र ग्यारह साल की बच्ची का रेप किया था, जिसका नाम मोहम्मद साबिर था। और उसने भी यही बात कहा था कि वो मदरसे में पढ़ करके pakistan से आया है और उसको बिल्कुल नहीं पता है कि ग्यारह साल की लड़की या नौ साल की लड़की के साथ सेक्सुअल रिलेशन करने से उसको रेप कहा जाता है या वो क्राइम होता है। तो इस तरीके की मानसिकता मुसलमानों की pakistan में है और जिसकी वजह से pakistan इस पूरी दुनिया में पूरी दुनिया में बेआबरू और बेइज्जत हो रहा है। यहाँ तक के इराक के ऑफिशियल डिप्लोमेट ने यूएन को ये भी कहा है कि वो अब आपके पाक, pakistan के सभी लोगों को निकालना स्टार्ट करेंगे और हमेशा के लिए वीजा जो है वो बैन करवाएंगे और किसी भी पाकिस्तानियों को वो इराक एंटर नहीं करने देंगे। अब इसमें देखिए pakistan के मुसलमानों को सोचने की जरूरत है कि यूएई आपका आपको बैन कर रहा है, इराक आपको बैन कर रहा है, कतर आपको बैन कर रहा है। लगभग मुझे लगता है कि 20-22 मुस्लिम कंट्रीज ने ऑलरेडी pakistan को बैन करना स्टार्ट कर दिया है।
दोस्तों आशा करता हूँ कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और हमेशा की तरह Nazia Ilahi Khan जी का दमदार और बेबाक रिएक्शन आपको काफी पसंद आएगा। जहां पे आपने देखा Nazia Khan जी ने ना सिर्फ मुल्ला मौलवी से लेके जितने भी ये मजहब के ठेकेदार हैं, चाहे Bharat के हों या pakistan के हों, इन सबको आड़े हाथों लिया और जम के धोया, जो कि ब्लास्फेमी का इल्जाम लगा के किसी को भी जान से मारने की धमकी देने लगते हैं। तो आशा करता हूँ वीडियो आपको काफी पसंद आई होगी। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें और Nazia Khan जी की सपोर्ट में अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और एक बार फिर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट दमदार और इंपॉर्टेंट वीडियोस लाते रहें। तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसी किसी जबरदस्त वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय Bharat.